हेलो दोस्तों, welcome to my channel Knowledge Guruji. इस वीडियो में मैं आपको Profit and Loss के बारे में बताऊंगा। Profit and Loss एक ऐसा चैप्टर है जो कि एसएससी या किसी भी एग्ज़ाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके क्वेश्चन को दोस्तों करने के लिए काफ़ी मतलब लोग फार्मूले रटते हैं, तो मैं आपको ऐसा कॉन्सेप्ट बताऊंगा कि आपको फार्मूला याद करने की ज़रूरत नहीं रहेगी। अगर आप ये बेसिक कॉन्सेप्ट समझ गए तो आप क्वेश्चन को आसानी से सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले Profit and Loss में एमआरपी को आपको जानना जरूरी है। एमआरपी क्या होता है? किसी भी जैसे पैकेट पर जो लिखित मूल्य होता है, जैसे कि हमने एक दस रुपये वाली वो मैगी खरीदी या कुछ भी खरीदा जैसे कि, तो उस पर जो अंकित मूल्य होता है वही हमारा एमआरपी कहलाता है। लिखित मूल्य या अंकित मूल्य या छपा हुआ मूल्य, जो पैकेट पर छपा हुआ मूल्य होता है उसे हम लोग एमआरपी कहते हैं। और एसपी क्या होता है? एसपी होता है selling price. Selling price means जैसे कि किसी ने कोई वस्तु को दस, पहले तो सीपी आप जानिए, सीपी क्या होता है? Cost price. किसी ग्राहक ने जैसे कि जैसे दुकानदार ने दस रुपए की कोई चीज़ खरीदी है और उसको बारह रुपए में बेच दिया, तो वो हमारा बेचना जो हो गया वो हमारा सेलिंग प्राइस हो जाता है, मीन्स विक्रय मूल्य। और जो खरीदा था दस रुपए में वो हो गया हमारा क्रय मूल्य। इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो हमारा टू का डिफरेंस है, वो हमारा जो ग्राहक का जो सॉरी जो दुकानदार का हो रहा है वो प्रॉफिट हो रहा है। और जो उसने जो दो रुपए का जो प्रॉफिट कमाया है, अगर क्वेश्चन में प्रॉफिट परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट और परसेंटेज ऑफ लॉस पूछा जाए तो हमेशा प्रॉफिट या परसेंट हमेशा सीपी पर होता है, ना कि एसपी पर। तो हम लोग अगर परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालेंगे तो हम लोगों को जो दो रुपये जो दिया हुआ है, जो लाभ आ रहा है उसको लिखेंगे बटे, और जो सीपी है परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट हम लोग जो निकालेंगे वो सीपी पर ही निकालते हैं या लॉस। तो दो बटे दस इंटू हंड्रेड, तो ये काटा हो गया हमारा one by five into hundred. ये पाँच से काट देंगे, पाँच दूनी दस, तो ये ट्वेंटी परसेंट हमारा प्रॉफिट हो गया दुकानदार का। I hope आपको ये बेसिक चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको ये समझ में आ गई हैं तो प्लीज़ कमेंट कीजिए नीचे। तो हम लोग कुछ क्वेश्चन को लेते हैं जिससे कि आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो चलिए हम लोग पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति एक वस्तु को अस्सी रुपये में खरीदता है और सौ रुपये में बेचता है, तो उसका परसेंटेज ऑफ लॉस प्रॉफिट क्या होगा? तो इसमें जो दिया गया है क्या एक वस्तु को अस्सी रुपये में खरीदता है मीन्स सीपी, तो सीपी क्या हो गया अस्सी रुपये।
और सौ रुपये में बेच दिया। और एस पी क्या दिया हुआ है, बेचने को हम लोग एस पी सेलिंग प्राइस कहते हैं और ख़रीदने को सी पी कहते हैं। मीन सी पी और एस पी क्या होते हैं, सी पी जो होता है जो हमारे पॉकेट से रुपए जो जाता है और ग्राहक के जो दुकानदार की जेब में आता है, तो हमारी जेब से जा रहा है तो उसको सी पी, और जो हमारी जेब में आता है प्रॉफिट बन के वो हमारा एस पी हो जाता है। एस पी कितना हुआ, हंड्रेड रुपी। इन दोनों का डिफरेंस हम लोग कर लेंगे तो वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। प्रॉफिट कितना आ गया, हंड्रेड माइनस एट्टी, तो आ गया ट्वेंटी परसेंट का प्रॉफिट हो गया। और तो इसमें पूछा गया परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट, मैंने ऊपर आपको बताया था परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालना तो हमेशा सीपी से ही निकालेंगे, ना कि एसपी से। तो percentage of profit is equal to twenty, जो लाभ हुआ दो बीस रुपये का, और सीपी कितना अस्सी इंटू हंड्रेड, ये जीरो से जीरो कट गया तो पंजे दस, दो चाकू आठ, और ये चार पाँच छः बीस, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का प्रॉफिट हमें हो गया। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको ये समझ में आया तो आपका कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो गया। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग चलते हैं जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों हमारा अगला क्वेश्चन है, एक बेईमान दुकान दुकानदार वस्तु को उसके क्रय मूल्य पर बेचता है, लेकिन एक किलोग्राम के स्थान पर 900 ग्राम के बाट का प्रयोग करता है, तो उसका परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालो। तो इस प्रकार के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको एक कॉन्सेप्ट आना चाहिए। अगर आप इस चैप्टर में कॉन्सेप्ट को समझ लिए तो किसी प्रकार का भी क्वेश्चन है तो आप सॉल्व कर सकते हैं। तो इसका कॉन्सेप्ट है, तो जो क्वेश्चन में दिया गया है, चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग करते हैं। तो इस प्रकार के सॉल्व करने के लिए इस प्रकार के क्वेश्चन को हम लोग मानेंगे एक केजी का बॉन्ड का मतलब एक बेईमान दुकानदार उसके क्रय मूल्य पर ही बेचता है वस्तु को, तो सीपी पर ही बेच रहा है वो, तो वो एक किलोग्राम हम लोग एक केजी मानेंगे, सॉरी एक ग्राम हम लोग मानेंगे एक रुपया जिस पर वो बेचता है, तो ये हमारा सीपी के बराबर हो जाएगा। तो एक किलोग्राम एक हज़ार ग्राम कितने रुपए के बराबर हो जाएगा, हज़ार रुपए के। तो वो एक किलोग्राम बाट के स्थान पर 900 ग्राम का बाट का प्रयोग करता है, तो ये हो गया नौ सौ रुपया। मतलब जो ग्राहक को तो पता नहीं है कि वो 900 ग्राम के बाट का प्रयोग कर रहा है, लेकिन वो रुपए वह उतने ही दे रहा है, मतलब बेच दे रहा है। तो पॉकेट में जो आ रही है दुकानदार के पेज में, तो वो 900 की जगह हज़ार रुपये आ रही, तो इसके बीच का अंतर जो होगा वो हमारा प्रॉफिट हो जाएगा। तो सौ रुपये का प्रॉफिट उसे हो रहा है। तो परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट निकालने के लिए सौ ऊपर रखेंगे और किस पर, मतलब जो दुकानदार दे रहा है, मतलब जो ग्राहक दुकानदार को रुपए दे रहा है कितने पर, हज़ार रुपये दे रहा है। तो ये हो गया हमारा एस पी। तो एस पी पे हम लोग हम लोग परसेंटेज ऑफ प्रॉफिट नहीं निकालते हैं, वो हमारा सी पी पर निकलता है। तो सी पी नौ सौ रुपये पर ही निकालेंगे, तो हंड्रेड बटे नौ सौ इंटू हंड्रेड, ये जीरो से जीरो कट गया तो आ जाएगा ग्यारह से एक बटा नौ परसेंटेज। आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। तो अगले वीडियो में कुछ और क्वेश्चन को कराऊंगा जिससे आपका पूरा डाउट क्लियर हो जाएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें अगर आपको पसंद आए।